हेलो गाइस, आप देख रहे हैं SK11 EXPERT का यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं LIO versus DOL Dream 11 prediction, यानी कि गाइस जो आपको लायंस और डॉल्फिन्स के बीच में यहाँ पर CSA T20 Challenge से जो आपको सत्तरवां मैच खेला जाता दिखेगा, इस मैच के बारे में हम आज के इस वीडियो में एकदम अच्छे से बात करने वाले हैं। सब कुछ इस मैच के रिलेटेड आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा, बस आप वीडियो में बने रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच की फाइनल टीम अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक कर कर हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाई चांस अगर डिस्क्रिप्शन वाला लिंक काम ना करे तो आपको अपने टेलीग्राम में जाना है और सिंपली सर्च करना है कैपिटल लेटर में at the rate SK11 expert. उसके बाद गाइज आपको हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, जिसमें ऑलरेडी चौंतीस सौ से ज़्यादा लोग ज्वाइन हो चुके हैं। तो आप भी ज़्यादा लेट ना करें, आप ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लेट हैं, जितना जल्दी हो सके हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें। अब चलिए गाइज इस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले वेन्यू से हम बात करेंगे तो वेन्यू मैच खेला जाएगा सेनवेस पार्क पोचेस्ट्रम में, ठीक है। और पिच के बारे में बात करूँ तो गाइज पिच स्लो होती जा रही है जैसे जैसे मैचेस हो रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर बैटिंग बिल्कुल ईजी नहीं रहेगा और बॉलर्स के लिए मेरे हिसाब से ये पिच हेल्प काफ़ी ज़्यादा कर सकती है, ठीक है। आप सारे मैचेस का यहाँ पर डेटा देखेंगे तो स्टार्टिंग के मैचेस में तो रन्स बन रहे थे, लेकिन यहाँ से अगर देखेंगे मैच नंबर सेवन से तो यहाँ पर ज़्यादा रन्स नहीं बना, यहाँ ठीक ठाक बना, यहाँ नहीं, नहीं बना ज़्यादा रन, यहाँ भी नहीं बना, ठीक है। मैच 11 में भी ज़्यादा रन नहीं बना बना, मैच 12 में भी नहीं बना, मैच 13 में थोड़े से रन्स बने, ठीक है। सेकेंड इनिंग नहीं हुआ बारिश के चलते। मैच 14 एव हंड्रेड था। मैच 15 में यहाँ पर फर्स्ट इनिंग में रन बना, वो भी अच्छी टीम थी डॉल्फिन इसलिए। बाकी मैच 16 में अगेन रन नहीं बना, ठीक है। तो रन्स बिल्कुल नहीं बन रहे मैच यहाँ पर सिक्स सेवन से, ठीक है, सेवन से। तो गाइस पिच स्लो हो गई है, मेरे हिसाब से बॉलर्स हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, फास्ट बॉलर हो या फिर स्पिन बॉलर्स, दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का। बाकी अब यहाँ पर हम लायंस की टीम पर आते हैं, इनका हम प्रोबेबल प्लेइंग 11 डिस्कस कर लेते हैं। तो इनके लिए रायन रिकिल्टन ओपनिंग कर रहे हैं, साथ में आ रहे हैं कैमरन डेलपोर्ट, वन डाउन पर डोमिनिक हेनरिक्स है, टू डाउन पर मिचेल वैन ह्यूरन, थ्री डाउन पर है वियान मल्डर, फोर डाउन पर मोहम्मद बनक, फाइव डाउन पर इवन जोन्स, ठीक है। फिर बॉलर है इनके सिवातो, बोकाको, सिपामला और मफाका, ठीक है। सिवातो कुछ रन्स कर सकते हैं। बाकी अब स्टैट्स पर फोकस करेंगे तो बैटिंग के स्टैट्स में सबसे पहले रिकिल्टन अभी अनलकी रहे, फर्स्ट मैच अच्छा खेले बाईस, सेकंड मैच ये रन आउट हुए, थर्ड मैच में उन्नीस करके गए, अभी तक कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं, ठीक है। वैसे प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, कैमरन डेलपोर्ट बहुत अच्छे प्लेयर हैं, ला-, लास्ट मैच काफ़ी तगड़ा खेले तीस, ठीक है।
डोमिनिक हेंड्रिक्स ये भी अच्छे प्लेयर हैं, फर्स्ट मैच 19, उसके बाद कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए हैं, फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। मिचेल वैन वुरन बहुत अच्छे प्लेयर हैं, कमाल के डिफरेंशियल आपके लिए रहेंगे। तीनों मैच में स्टार्ट मिला है 23, 19 और 16 नॉट आउट, लेकिन कन्वर्ट नहीं कर पाए, ठीक है। बाकी वियान मल्डर बहुत तगड़े फॉर्म में है, पचपन, उनतीस, इकतीस नॉट आउट, तीनों इनिंग काफ़ी तगड़ा खेले। बाकी मोहम्मद मनिक को ज़्यादा बैटिंग नहीं मिला, एक एक मैच में मिला जिसमें चार रन ही कर पाए। इवन जोन्स दो इनिंग में बहुत अच्छा खेले, सैंतीस और तैंतीस, ठीक है। बाकी सिवातो को ज़्यादा बैटिंग नहीं मिला है। बाकी बॉलिंग में देखेंगे गाइस, बॉलिंग के स्टैट्स पर फोकस करेंगे आप तो इनके टॉप विकेट टेकर यहाँ पर सिपामला है, दस ओवर की बॉलिंग की है अभी तक इन्होंने, जिनमें इनके नाम पर छः विकेट है, ठीक है। बाकी मल्डर के बारह ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट, सिवाटो बारह ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट, मफाका नौ ओवर की बॉलिंग में तीन विकेट, ई जोन्स बारह ओवर की बॉलिंग में पाँच विकेट, ठीक है। डेलपॉट तीन ओवर की बॉलिंग में दो विकेट, मनक कोई विकेट नहीं, बुकाको नौ ओवर की बॉलिंग में दो विकेट, ठीक है। बाकी कॉडी यूसुफ नहीं खेल रहे। लास्ट मैच के ओवर पर फोकस करेंगे तो सिवाटो ने सत्तरवां और बीसवां ओवर डाला था, तो इससे ही आपको पता चलता है इस टीम के डेथ बॉलर सिवाटो है, ठीक है। बाकी उन्नीसवां ओवर यहाँ पर बुकाको ने डाला था, कभी कभार सिपामला भी डेथ में डालते हैं, जैसे लास्ट मैच में इन्होंने यहाँ पर अठारहवां ओवर डाला था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस टीम के डेथ बॉलर सिबातो है मेन, साथ में सिपामला और बुकाको डाल सकते हैं, ठीक है। अब गाइस एक बार लायंस के आप हर एक प्लेयर का टी ट्वेंटी करियर का भी स्टैट्स देख लीजिए, ठीक है। ये आपके सामने है, ये स्टैट्स मैंने इस सीरीज स्टार्ट होने से पहले लिखे हैं, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर फोकस करिएगा मिचेल वैन वुरन के स्टैट्स पर, बहुत अच्छा है, ठीक है। तो कमाल की डिफरेंशियल है उस मैच में, ध्यान रखिएगा उनका, स्पेशली मैं बता रहा हूँ। बाकी अब हम दूसरी टीम डॉल्फिन्स पर आते हैं, उनका प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन डिस्कस कर लेते हैं। तो डॉल्फिन्स के लिए ग्रांट रॉबसन इनके विकेट कीपर ओपनिंग कर रहे हैं कीगन पैटरसन के साथ। वन डाउन है जॉन जॉन स्मट्स, टू डाउन है टी दिथोले, थ्री डाउन खाया जोंडो, फोर डाउन पर है Jason Smith, five down Simelane, six down Ethan Bosch, फिर बॉलर है सुब्रेन, डुपाल विलियन और बार्टमैन, ठीक है। बाकी बेंच पर इनके पास ब्राइस पार्सन है, बहुत अच्छे यंग प्लेयर, ठीक है, जो कि मैं मानता हूँ तीन मैच नहीं चले, लेकिन मेरे हिसाब से इनको टीम को मौका देना चाहिए था। ये फ्यूचर में बहुत अच्छा कर सकते हैं गाइस, बहुत अच्छे प्लेयर है। बाकी मार्कस एकरमैन है। अब अब गाइस यहाँ पर अगर आप बैटिंग के स्टार्ट्स पर फोकस करेंगे तो रिलॉप्सन बहुत अच्छे फॉर्म में है, अड़सठ, छियासठ, इक्यानवे, ठीक है, तीन मैच में बहुत तगड़ा खेले हैं। बाकी कीगन पैटरसन एक ही मैच खेले लास्ट वाला जिसमें आठ रन कर पाए। जॉन जॉन स्मिथ कुछ खास नहीं कर पाए, चौदह, बाईस, जीरो, नौ। टिठोले दो मैच खेले, बाईस, दस कुछ खास नहीं कर पाए हैं, ठीक है। खाया जोंडो अच्छा खेले, forty two not out, thirty six not out, दो इनिंग अच्छा खेले। जेसन स्मिथ काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, thirty four, twenty one not out, twenty five not out, ठीक है, तीनों इनिंग लास्ट अच्छा खेले। सिमेलानी की ज़्यादा बैटिंग नहीं आई है। बाकी बॉलिंग के स्टार्ट्स पर फोकस करेंगे तो ईथन बॉस टीम के टॉप विकेट टेकर हैं, तेरह ओवर की बॉलिंग में इनके नाम पर सात विकेट है। सुबरेन बारह ओवर की बॉलिंग में चार विकेट, बार्टमैन तेरह ओवर की बॉलिंग में नौ wicket, sorry Baartman top wicket taker हैं, ध्यान रखिएगा। जॉनसन स्मट्स आठ ओवर की बॉलिंग में दो विकेट, सिमाला सिमालाने लगभग सात ओवर की बॉलिंग में दो विकेट और डुपाल विलियन पाँच ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं, ठीक है। इनके लिए लास्ट मैच में किसी ने भी डेथ में बॉलिंग नहीं की थी क्योंकि मैच इन्होंने पहले ही जीत लिया था। मेरे हिसाब से इस टीम के जो डेथ बॉलर है वो डुपाल विलियन है, ये दो ओवर आपको डालते दिख सकते हैं। बाकी एक आध ओवर बाटमैन बाटमैन एक आध ओवर डाल सकते हैं डेथ में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके अलावा ईथेन बॉस स्टार्टिंग में ही ज़्यादा बॉलिंग कर लेते हैं, ठीक है, तो ये बात का भी आप ध्यान रखिएगा। बाकी एक बार डॉल्फिन्स के आप हर एक प्लेयर का टी ट्वेंटी करियर का स्टैट्स देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, ये आपके सामने है, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो एवरेज वाइज रिलॉप्सन का एवरेज बहुत अच्छा है, ठीक है। बाकी बॉलिंग में अगर आप देखेंगे गाइस तो बॉलिंग में डुपाल विलियन बाटमैन इनके स्टैट्स अच्छे हैं, सुब्रियन भी अच्छे रहेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का। तो गाइज इस मैच के रिलेटेड जितना भी डेटा स्टैट्स आपको जानना था सारा मैंने एकदम अच्छे से आपको बता दिया है। तो होपफुली गाइज वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं हंड्रेड परसेंट बिल्कुल भी नहीं हूँ, फिर भी आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो अपना सपोर्ट वीडियो वीडियो पर ज़रूर दिखाइएगा। साथ में वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और गाइज अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सके। अब चलिए गाइज यहाँ पर हम अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं। टीम डिस्कस करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन 1WIN का लिंक मिलेगा गाइस, जिसमें यहाँ पर मैं बहुत तगड़ी विनिंग कर रहा हूँ डेली वर्ल्ड कप के मैचेस में। मैं रेगुलर बेसिस पर आपको Betting Prediction प्रोवाइड कर रहा हूँ गाइस, और उसी से मैं खेलता हूँ और काफ़ी तगड़ा जीत रहा हूँ। ये मेरे लास्ट मैच की विनिंग देख सकते हैं आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के, जिसमें मैंने तीस हज़ार से ऊपर का प्रॉफिट अर्न किया है, ठीक है, ये आपके सामने है गाइस, ठीक है। डेली गाइज यहाँ पर मैं काफ़ी तगड़ा जीता हूँ, डेली Betting Prediction मैं प्रोवाइड करता हूँ आपको, उसी से मैं खेलता हूँ और काफ़ी तगड़ा जीतता हूँ, ठीक है। तो 1WIN बहुत कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन है, अगर आपको नहीं पता तो पिछले एक साल से मैं यहाँ पर खेल रहा हूँ और 25 lakhs प्लस जीत चुका हूँ। सारा विनिंग का प्रूफ पिंड मैसेज में मिल जाएगा, हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप अभी तक नहीं खेल रहे 1WIN पर तो बहुत कुछ मिस कर रहे हैं गाइज, तो ज़्यादा मत सोचिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करिए, फटाफट से 1WIN को डाउनलोड करिए, साइन अप करिए हमारे Promo Code को यूज करके, deposit करिए और बेट लगाना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। बाई चांस कोई प्रॉब्लम आप, आपको आती है deposit या फिर विड्रॉल के रिलेटेड तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपका सारा प्रॉब्लम सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है। वैसे 1WIN एकदम जेन्युइन बैटिंग एप्लीकेशन है जो कि आपको इंस्टेंट विड्रॉल प्रोवाइड करती है, ठीक है। बाकी डिटेल में 1WIN के बारे में जानना हो तो काफ़ी सारे वीडियोस ऑलरेडी बना चुका हूँ, आप जाकर चैनल पर से जाकर चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए गाइस यहाँ पर टीम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन पर आएंगे, जहाँ पर आपको Ryan Rickelton, Grant Roelofsen, Dominic Hendricks, T डिथोलेट चार प्लेयर खेलते दिखेंगे। यहाँ पर जो बेस्ट ऑप्शन आपके लिए है, सबसे नंबर वन चॉइस तो आपके लिए रिलॉप्सन रहने चाहिए, इन सब में सबसे काबिल प्लेयर वही है, ठीक है। सबसे अच्छा एवरेज रखते हैं अपने टी ट्वेंटी करियर में, साथ में कमाल के फॉर्म में भी है, तो नंबर वन चॉइस आपके लिए ये रहनी चाहिए। सेकंड चॉइस आपके लिए रयान रिकिल्टन है, जो कि रिसेंट में साउथ अफ्रीका के लिए टेस्ट मैचेस में भी खेल कर आ रहे हैं, ठीक है। भले अभी तक तीन पारी में अच्छा ना कर पाए हो, स्टार्ट मिला है, कन्वर्ट नहीं कर पाए, लेकिन अच्छा कर सकते हैं गाइस, ठीक है। तो आप इनको चाहे तो अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। बाकी डोमिनिक हेंड्रिक्स का फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा, मैं रिकमेंड नहीं करूंगा ज़्यादा, दिथौले को तो बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। तो मैं अभी के लिए एक ही विकेट कीपर के साथ जा रहा हूँ, आपको दूसरा लेना हो तो रिकिल्टन को भी आप ले सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, ठीक है। अब आते हैं बैटर सेक्शन पर, जहाँ पर डेलपॉट, ई, ई जोन्स, ठीक है, इन दोनों को लेना बनता है, दोनों को लेंगे। डेलपॉट कुछ बॉलिंग कर सकते हैं, साथ में ओपनिंग करेंगे, बहुत ज़्यादा experience player, different T twenty leagues में खेलने का एक्सपीरियंस। बाकी ई जोन्स पूरे चार ओवर की बॉलिंग कर रहे हैं, साथ में बहुत अच्छी फिनिशिंग कर रहे हैं, ठीक है, तो इनको लेना बनता है। अब डिफरेंशियल में है मिचेल वैन वुरन, बहुत अच्छे प्लेयर हैं, इनका मैंने टी ट्वेंटी करियर का स्टार्ट्स दिखाया, बहुत अच्छा है। अभी तक स्टार्ट मिला है इनको तीन मैच में, कन्वर्ट नहीं कर पाए, ठीक है, लेकिन अच्छे प्लेयर है। कीगन पैटरसन टेस्ट मैच इसके काफ़ी अच्छे प्लेयर, टी ट्वेंटी में उतना अच्छा स्टैट्स नहीं रखते, फिर भी ओपनिंग पर है तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। खाया जोंडो बहुत अच्छे फिनिशर, अच्छा खेल रहे हैं पिछले कुछ मैचेस से, ठीक है, तो ये आपके लिए अच्छे डिफरेंशियल हैं। बाकी जेसन स्मिथ थोड़े नीचे है लेकिन अच्छा खेल रहे हैं गाइज ये भी, ठीक है, और ये बॉलिंग भी कर सकते हैं, पता नहीं क्यों बॉलिंग नहीं कर रहे, वैसे ये ऑलराउंडर है, तो ग्रैंड लीग में आप इनको भी जरूर ट्राई कर सकते हैं। मफाका नहीं, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, ठीक है। अभी के लिए बैटर सेक्शन में मिचेल वैन वुरन और जॉन डो में मैं कंफ्यूज हूँ कि इन दोनों में से किसे लिया जाए, ठीक है। अभी के लिए गाइज यहाँ पर मैं खाया जोंडो के साथ हूँ, ठीक है। आपको मिचेल वैन वुरन को लेना हो आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहाँ पर Wiaan Mulder, John John Smuts दोनों अपनी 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 टीम के सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स हैं। मल्डर का यूज बहुत अच्छे से हो रहा है बैटिंग बॉलिंग दोनों में, स्मट्स को टीम बॉलिंग ज़्यादा नहीं दे रही है, फिर भी दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों को लेना बनता है गाइस, ठीक है। बाकी नीचे से सीमेलानी कुछ खास नहीं है, मनक भी कुछ खास नहीं है। ब्राइस पार्सन बहुत अच्छे प्लेयर है, टीम इनको ड्रॉप कर दिया लास्ट मैच में, बाई चांस अगर खेलते हैं तो बहुत अच्छे डिफरेंशियल बनेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन पर, जहां पर आपको मिलेंगे लूथो सिपामला जो कि विकेट के विकेट टेकर है जेन्युइन, ठीक है। उसके अलावा इथेन बोस है जो कि बहुत ज़्यादा विकेटें निकाल रहे हैं, लेकिन इनका प्रॉब्लम यही है कि स्टार्टिंग में ये ओवर डाल के निकल जाते हैं, ठीक है, डेथ में नहीं डालते। सिवातो है टीम के डेथ बॉलर, कमाल के डिफरेंशियल है। बाटमैन बहुत ज़्यादा विकेटें निकाल रहे हैं, इनको लेना बनता है, जरूर लेंगे। डुपाल विलियन गेम चेंजर है आपके लिए इस मैच में, डेथ बॉलर है गाइस, बहुत अच्छे फास्ट बॉलर है, साउथ अफ्रीका टीम के लिए भी खेल चुके हैं, अभी रिसेंट में सीपीएल में भी खेल कर आ रहे हैं, ठीक है, तो देख सकते हैं काफ़ी हायर लेवल पर ये खेल चुका है बॉलर, ठीक है, तो ये गेम चेंजर आपके लिए बन सकता है। सिलेक्शन इनका कुछ भी नहीं है, ध्यान रखिएगा। बाकी बोकाको को नहीं रिकमेंड करूंगा, सुबरेर अच्छे ऑफ स्पिनर है, रन्स करना भी जानते हैं, ठीक है, यहाँ पर ज़्यादा रन्स नहीं कर रहे लेकिन ऑफ स्पिन काफ़ी अच्छी डालते हैं, ठीक है, तो ग्रैंड लीग में ये भी आपके लिए ट्राइबल रहेंगे। तो अभी के लिए गाइस मैं बाटमैन ले रहा हूँ, सिपामला ले रहा हूँ, ठीक है। उसके अलावा गाइस यहाँ पर इथेन बॉस को मैं ले रहा हूँ, सेफ जा रहा हूँ, ठीक है, इसलिए आ, बाकी गाइज यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो नेक्स्ट मैं सिवातो को भी ले रहा हूँ अपनी टीम में, ठीक है। अब मुझे एक प्लेयर लेना है, आपके पास ऑप्शन में डुपाल विलियन है, आप इनको ले सकते हैं, काफ़ी अच्छे गेम चेंजर बन सकते हैं। बाकी गाइज यहाँ पर आपके पास बैटर सेक्शन से मिचेल वैन वुरन है, दूसरे ऑप्शन हो गए, और रिकिल्टन है, तीन ऑप्शन आपके पास है। लास्ट प्लेयर का कॉल आपको लेना है।
आपको जिसे लेना हो ले सकते हैं। मैं यहाँ पर गाइस अभी के लिए रिकिल्टन के साथ हूँ, लेकिन पिच बॉलर को हेल्प कर रही है तो डुपाल विलियन आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिए इस बात का। तो ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें सीवीसी की बेस्ट ऑप्शन की बात करूं तो दो सबसे बेस्ट जो ऑप्शन है वो वियान मल्डर और जॉनसन स्मट्स है, जो कि अपनी टीम के सबसे मेन ऑलराउंडर्स हैं। इनके अलावा आप ई जोन्स को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, और रिल ऑप्शन को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। यही चार ऑप्शन मैं दूंगा आपको सीवीसी के लिए, इससे ज़्यादा किसी और पर आपको ध्यान नहीं देना है गाइस, ठीक है। मुझसे पूछेंगे मेरी कैप्टनसी मल्डर के साथ है और वाइस कैप्टनसी जॉनसन स्मट्स के साथ। आपके पास ऑप्शन में इवन जॉन्स है और ग्रैंड रिल ऑप्शन है, जिनको आप कंसीडर कर सकते हैं एज अ सीवीसी, ठीक है। बाकी और ज़्यादा प्लेयर पर आप ध्यान मत दीजिएगा, ठीक है। तो गाइज ये बनता है अभी के लिए हमारा टीम का प्रीव्यू। इसमें डेफिनेटली 100% टीम में चेंजेस होने वाली है। फाइनल टीम अपडेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। सो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो एक बार फिर से मैं आपको रिमाइंडर दे दूं, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले ऊपर वाला उस लिंक पर क्लिक करिए, फटाफट से हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करिए। फाइनल टीम अपडेट आपको वहीं पर मिलेगी गाइस, ठीक है। बाकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बहुत कमाल की application, betting application 1WIN का भी लिंक आपको मिलेगा, ठीक है, उसको भी आप जरूर चेकआउट करिएगा। तो बस गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी और आपको एनालिसिस पसंद आई होगी। अगर गाइज आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और गाइज अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द गाइज मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।